हेलो एवरीवन दीखे अब नेक्स्ट टॉपिक करते हैं हम ओम स्लो देखो ओम स्लो में क्या कहता है आपको कहता है इट स्टेट्स डेट तब पोटेंशल डिफरेंस जो क्योंता है वी एपलाइड एक्रोस दा सर्केट इस डिरेक्टली पोपोर्शनल तो दा करंट इसको समझते हैं देखो जैसे मान लो यह एक सर्केट मैं बना रहा हूं यहां पर यह बल्ब कनेक्टिड है और यहां पर यह हमने इसमें एक बैटरी लगा दी इस तरीके से आप समझ सकते हो ठीक है और बैटरी में जो यहां पोटेंशल डिफरेंस है वो है वी और इसमें जो कुरेंट फ्लो कर रहा है वो है अब ओम स्लो क्या कहता है कि जो आपने पोटेंशल डिफरेंस एपलाइ किया है इस सर्केट में ठीक है वो डिरेक्टिव पोटेंशल होगा किसके करण्ट के मतलब जितना आप पोटेंशल बढ़ाओंगे उसी रेशो में यह आपका जो ह current भी बढ़ेगा इस circuit में समझ रहे हो बात को दुबारा से समझ लो देखो क्या है it states that the potential difference applied across the circuit जो potential difference आपने apply किया है across the circuit वो directly proportional होगा किसके current के लिखा हुआ is directly proportional to the current flowing in the circuit at constant temperature और temperature क्या होना चाहिए constant होना चाहिए कम या ज्यादा नहीं रहना चाहिए temperature ठीक है तो constant temperature में एक condition रहेगी कि जहाँ पर V जो है यानि कि potential difference वो directly proportional होगा किसके current के ऐसे लिखते हैं यह directly proportional समझ में आ रही है बात या नहीं ठीक है अब यहाँ से जब हम directly proportional का sign हटाएंगे तो V V is equal to जब लगाएंगे तो यह directly proportional का sign हट जाता है तो एक constant आता है जिसको हम क्या बोलते हैं R ठीक है कहीं भी जैसे physics में जब directly proportional का sign हम हटागे equal to रखते हैं तो एक constant term आती है ठीक है तो यहाँ पर constant term क्या आई है R जो की होता है हमारा resistance क्या इतनी बात समझ में आई है या नहीं ठीक है क्या होता है resistance इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ V is equal to में I, R ठीक है और यहाँ से R की value देखो क्या आजाएगी V इधर है I इधर आजाएगा ना V upon में I वैसे मैं यहाँ पर कैसे करता है इसको V के नीचे यह I लेकर जाता और यह R इधर रहता ठीक है तो मैंने यहाँ ऐसे लिख दिया R is equal to में V upon में I कैतनी बात समझ में R इया या नहीं बताओ देखो V is directivotion का I का मतलब क्या है कि जितना आप potential बढ़ाऊगे उतनी ratio में current भी बढ़ेगा समझ रहाँ मैं समझाऊँगा कि कैसे बढ़ता है ठीक है और directivotion का जब sign हटा दिया हमने तो एक constant term आती है जिसको हम resistance बोलते है R से हमने लिखा इसको और R I या फिर IR लिख सकते हैं यहाँ से और resistance की value भी निकाल सकते हैं V upon में I और resistance क्या है यहाँ पर constant term है तो देखो where R is a constant and cold resistance और resistance के बारे में वैसे तो हम आगे पढ़ेंगे डिटेल में लेकिन resistance होता क्या है जो की resist करता है flow of current को ठीक है जो current का flow है उसको क्या करता है यह resist करता है clear एतनी बात बाकी डिटेल में हम आगे पढ़ेंगे इसको ठीक है अब आजाते है important बात पे इसकी कि V I graph of ohm slow क्या है देखो जो graph है V I का वो क्या आता है हमारे पास straight line आएगा जैसे यह V हो गया और यह I हो गया ठीक है यह पता है आपको यह x axis यह वाला y axis होता है ठीक है तो graph of that V I क्या आता है हमारे पास straight line यह straight line बनता है ohm slow में क्यों straight line बनता है क्यों हमें पता है न condition कि V is directly proportional to I जितना यह potential बढ़ेगा उतना ही current बढ़ेगा तो उसके लिए क्या होता है फिर हमारे पास यह straight line आता है graph में अगर ऐसे यह directive proportional हो तो कैसी बनती है straight line बनती है ठीक है जैसे इसको मैं ऐसे समझा सकता हूँ आपको जैसे यहाँ पर देखो यह एक example से समझाता हूँ देखो यह V है इधर और यह क्या है इधर I है ठीक है जैसे माल लो मैं यहाँ पर I की जो 30 ठीक है अब देखो इसमें अगर हमारे पास voltage है 10 तो current कितना है 5 है यह रहतनी बार ठीक है तो मतलब यहाँ बनेगा यह point और अगर voltage 20 है तो current कितना है 10 है तो यह point यहाँ बनेगा और voltage 30 है और current 15 है तो यह point यहाँ बनेगा ठीक है उतना ही आई होगा, ऐसा नहीं होता, कि ये 5 है तो ये 5 होगा, ये 10 होगा, ये 10 होगा, ये नहीं है, मतलब क्या देखो, ये value देखो, पहले current की कितनी है, 5 है, और voltage की कितनी है, यहाँ पर 10 है, समझ पारे हो ये चीज, ठीक है, अब जो अगली value आई है, ये 10, ये क्या होगा ह यहाँ, तो current भी कितना हुआ, 3 हुआ, 5, 3 हुआ, 15 हुआ, ये मतलब है, कि same ratio में ही बढ़ता है, ठीक है न, one time बढ़ रहा है, तो one time, two time बढ़ रहा है, तो फिर दोनों ही चीज़े, two times बढ़ेंगी, three times बढ़ेंगी, ठीक है, तो मतलब क्या है, V is reactivational आई का, ये चीज निकालते हैं, ठीक है, देखो, slope निकालने के लिए हम किस तरीके से करेंगे, slope of vi graph, ये लिखा हुआ है, जो दिख रहा है आप सभी को, ठीक है, देखो, किसी भी line का जब हम slope निकालते हैं, ऐसे graph में, तो जो slope का formula होता है, वो मैं आपको बता देता हूँ, slope का formula होता है, y upon x, ठीक है, slope of line, क्या होता है हमारे पास, y by x, ठीक है, या हम slope of that vi graph, क्योंकि vi graph का slope है, वो क्या है, state line है, तो मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ, slope of that line, इसको अगर मैं नाम दे दूँ, a, oa भी लिख सकता था, slope of line, oa या या फिख slope of vi graph, और vi graph क्या हमारे पास, ये state line है, उपर परना पड़ेगा, यहां मैं ये एक line लगाता हूँ, इस तरीके से, ठीक है, और ये मान लो, यहां पर ये इतना v है, ठीक है, तो ये भी क्या बन गया हमारे पास, ये देखो, इसके बिल्कुत सामने है, parallel है, तो ये भी बनेगा, समझ रहे हो, और ये नीचे वाला क्या है, ये यही होगा, है ना, जो ये वैल्यू यहां है, वो यहां पर होगी, ठीक है, तो इसलिए हमने यहां पर ये line consider की दी, ठीक, तो slope के coding क्या होना चाहिए, ये य बाई X, तो Y क्या है, हमारे पास AB, और X क्या है, हमारे पास OB है, और AB की जो वैल्यू है, वो क्या है, V है, voltage व ठीक है, और ये क्या आगया, V by I, और अगर आप formula यहां उपर देख रहे हो, V by I किसके equal था, R के equal था, तो ये जो slope of V I graph है, ये किसकी value देता है, आपको resistance की value बताता है, slope of that V I graph, किसकी value बताएगा, resistance कि इसलिए लिए लिख रहा है, हमने, it gives the value of resistance, कि एतनी बात समझ में आई यहां पर, जो कि होता है, R, तो हमें पढ़र चल गया कि slope of V I graph, क्या बताता है हमें, resistance के बारे में बताता है, ठीक है, और graph कैसा होता है, इसका straight line होता है, on slow में, के इतनी बात समझ में आई है, ठीक है, उसके बाद हम बात कर लेते हैं, इसमें IV graph, IV graph और V I graph में क्या difference है, दे इस चीज़ को समझना है, कि अगर आप यहां पर यह values चेंज करते हो, यह तो V I हो गया, और यहां IV हो गया, तो बहुत difference हो जाएगा, देखो कैसे, IV graph भी जो होगा हमारे बास, ohm slow में, वो straight line ही देगा हमें, ठीक है, क्योंकि V is direct to I है, तो इसमें भी यह होगा, ठीक है, ले या फिर slope of IV graph है, वो क्या होगा हमारे पास, Y by X, और Y क्या है अब देखो, इधर I है तो यह भी क्या हो गया, आई बनेगा, और यह नीचे वाला तो V है, तो Y वाला तो हो गया, आई, और यह वाला क्या बन गया हमारे पास, V बन गया, और मैं अगर इसको लिखता वैसे, त CD upon में OD लिखता, क्या लिखता, CD upon में OD, तो CD की value I हो गई और OD की value क्या हो गई, V हो गई, ठीक है, अब यह R की equal तो नहीं है, यह तो क्या हो गया, I by V हो गया, और R हमें पता है, R क्या होता है, V by I होता है, तो अगर यह I by V करना है, तो इनको value को फल्टो, I upon में V, तो यह R भी नीचे आजाएगा अगर यहां 1 है तो 1 उपर और नीचे तो यानि कि I by V की value क्यों होती है 1 by R होती है और 1 by R that is the reciprocal of resistance हो गया ना यह resistance यह है और यह क्या हो गया इसका reciprocal होगा है ना जैसे मालो 5 ohm है resistance जो है हमारा 5 value है R की तो यहां पर क्या होगी 1 by 5 reciprocal हो गया ना समझ रहे हो बात को reciprocal of resistance मिलता है हमें किस से slope of IV graph से और reciprocal of resistance क्या होता है conductance होता है यह चीज याद रखने हैं आपको ठीक है क्या होता है conductance जिसको हम G से लिखते हैं तो और आप G 사람 लिख सकते हो conductance होता है ठीक है देखो क्या लिखा हुआ ह है यह की बताता है slope हमें यहां से अगर आईवी graph है तो reciprocal देगा resistance का and reciprocal of resistance को howm क्या बोलते है conductance बोलते है are City patrol of a resistance को क्या बहुते है हम conductances conductance क्या होता है जो conduct करता है और resistance क्या है जो conduction कम करवाएगा देखो इस चीज़ को ऐसे समझो जैसे reciprocal of resistance मैंने क्या कहा conductance होता है ठीक है तो यह एक दूसरी के क्या है inversely है मतलब क्या है अगर किसी में मैं कहा रहा हूँ conductance जादा है तो resistance क्या है कम है देखो obvious ही बात है तो एक करण्ट कम है और करण्ट कम है तो मैं क्या कूंगा है यह गर इस जादा तो resistance क्या होगा हमारे पास कम होगा क्या चैनी आ रही है ठीक है तो बस जादा डिटेल में नहीं जाना इसमें तो slope of VI graph हमें resistance की value बताता है और slope of IV graph हमें conductance की value बताता है ठीक है दोनों में difference आपको समझ में आगया VI में V यहाँ, I यहाँ और IV में I यहाँ, V यहाँ कै इतनी बात clear है या नहीं है आया समझ में ठीक है अब इससे related एक question करते हैं आपको थोड़ा सक clear हो जाएगा यह concept देखो, यहाँ पर यह question है देखो इस तरीके question आते हैं पेपर में ठीक है, तो देखो क्या है, question number one है यह हमारे पास, कहता है a graph between potential difference V and current I is given यह ठीक है, हमारे पास V और I मतलब यह VI graph है, हमें जो दिया हुआ है ठीक है, कह रहा है, what is the relation between V and I, अब देखो, यह graph देखने से ही पास चाहता है, कि यह V और I की जो यह line है इसमें graph में, यह कैसी है, straight line है straight line का मतलब ही क्या है यह om slow ही देती है, V I graph में straight line किसमें मिलते हैं, om slow में और om slow में जो relation है, वो क्या है है हमारे पास, V is directive proportional to I, और इसका reason आप क्या लिख सकते हैं, because graph of V I is straight line, यह reason होगा, इसका स्टेट line है, इसलिए, यह हमें पता है V is directive proportional to I होगा, ठीक है यह तो normal भी आप लिख सकते हैं, straight line देखके V is directive proportional to I, यही relation होता है इनका, ठीक है, B part में चलते हैं, इसके देखो, B part में क्या कह रहा है, कह रहा है find the resistance of the conductor using the graph, resistance निकालना है using the graph, अब देखो यह कौन सा है, V और I वाला है, ठीक है, resistance की value हमें पता है, क्या होती है V upon में I, ठीक है देख लो, आप यहां से देख लो 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6th value है यहां से भी V की 6th value देखो 1, 2, 3, 4, 5, 6, यह वाली आएगी ठीक है, तो V की value कितनी हो गई यहां पर हमारे पास 12 हो गई value रख लो, यह 12 और यह 3.0 का point हट आएंगे, तो 10 लगेगा और वो 10 उपर चला दाएगा ठीक है, 0 से यह 0, 3, 4 दा 12 तो कितना आगया यहां हमारे पास 4 ohm आगया, ठीक है, ohm जो होते हैं unit होते हैं, resistance के तो यह आगे clear हो जाएगा आपको जब हम resistance होला topic करेंगे, ठीक है, अब कहीं बच्चों को confusion हो रही हो कि last वाले क्यों लिया, अब देखो resistance मैंने पहले बताता है कि constant होगा, ठीक है तो आप कोई भी value ले लो, तो resistance यही निकलने वाला है, तो आप कोई भी value को लेकर कर सकते हो, मैंने last वाली value कर ली, जैसे मानलो हम यह 3rd वाली value लेते हैं, 1, 2, 3 तो अगर 3rd वाली value लेंगे, और कर लेता हूँ, 3rd वाली value में जो हमारे पास current है, वो है, मानलो 1.5 यहां से देखके 1, 2, 3, और V की value देख लो, 1, 2, 3 में यह 6 है, ठीक है, तो R is equal to में क्या होता है, हमारे पास V by I, तो V हो गया 6 और I है 1.5 और point हटाएंगे, तो उसका 10 लग जाएगा नीचे, उसको मुपर लेके जा सकते हैं, इसको cut कर लो, देख लो, 5, 2, 5, 3, 3, 2, 6, and 2, 2, 4, देख लो, किसी भी value पे आप निकाल लो, resistance वो क्या आएगा, 4 ohm ही आने वाला है, कि इतनी बात clear है, यह इसलिए बोला गया जाएगा, समझ रो, इतनी बात, temperature बढ़ाने से resistance बढ़ेगा, conductors में अगर हम बात कर रहे हैं, ठीक है, और temperature अगर घटाएंगे, resistance घट जाएगा, समझ रो, इतनी बात, तो यह topic clear हो गया होगा आपको, ठीक है, अब इसी से ही related, बहुत important questions है, जो हम next two videos में करेंगे, तो वो बड़े important है, उनको जुरूर देखते हैं, clear, तब तक के लिए note करो, ओके जी, thank you.